नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, हाल ही में एक रिपोर्ट प्रकाशित होती है, उस रिपोर्ट में लैंसेट की रिपोर्ट होती है, उस रिपोर्ट में बोला गया कि आने वाले समय में यानी कि 2050 तक भारत में जो बुजुर्ग हैं उनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी एज कंपेयर टू जो युवा हैं उनके मुकाबले में। यानी कि आप सीधे तौर पे समझेंगे इससे क्या-क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है। अगर बुजुर्गों की संख्या ज़्यादा हो रही है, युवाओं की संख्या कम हो रही है, तो काम करने वाले लोगों की संख्या ऑटोमेटिकली कम हो रही है देश के अंदर, जिससे क्या होगा, एक इकोनॉमिक Crisis भी आने की संभावना है, जिस तरीके की इसमें बात बोली गई है। तो इसको हम समझने वाले हैं कि 2050 में बुजुर्गों की संख्या क्यों बढ़ रही है, युवा की संख्या क्यों कम हो रही है, और जो एक बर्थ Crisis आया है उसके बारे में रिपोर्ट क्या कहती है। इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो कई होता है ना कि हमें भी पढ़ने के लिए कुछ चीज़ें चाहिए होती हैं, तो एक बहुत सिस्टमेटिक तरीके से पीडीएफ बनाई गई है ताकि आपको आसानी रहे उस चीज़ों को पढ़ने में। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक रिपोर्ट आती है, उस रिपोर्ट का नाम होता है द Lancet, the Lancet report. इस लैंसेट के अंदर अध्ययन किया गया और उस अध्ययन मतलब ये जो अध्ययन करती है उसमें बताया गया कि जो भारत की कुल प्रजनन दर है यानी कि Total Fertility Rate, यानी उसको शॉर्ट फॉर्म में बोले TFR. TFR क्या होती है? TFR होती है एक प्रति महिला, प्रति महिला पैदा होने वाले बच्चों की औसत संख्या। इसको ध्यान से समझना, प्रति, प्रति महिला पैदा होने वाले बच्चों की औसत संख्या, यानी एक देश में जितनी महिलाएं हैं जो प्रजनन काल के दौरान है वो कितने बच्चे पैदा करती है टोटल, और उनको महिलाओं से डिवाइड कर दो। भाई उस देश में मान लो 100 महिलाएं हैं और यहाँ पर कुल टोटल, अ, मतलब एक्स नंबर ऑफ बच्चे पैदा किए, तो एक एवरेज निकल के आ जाता है। तो ये होता है हमारे सामने एवरेज निकाला गया है। तो क्या बोला गया इस एवरेज में क्या होगा कि 2050 तक क्या हो जाएगा, 1.29 हो जाएगी। इसका क्या मतलब हुआ, देखिए 1.29 का मतलब हुआ कि 2050 में, 2050 में प्रति महिला जो है वो 1.29 जो बच्चे हैं वो पैदा करेगी। अब ये चीज़ बड़ी ही अजीब सी है, अरे सर एक बच्चा तो पैदा हो सकता है, ये 0.29 का क्या मतलब होता है? 0.29 का ऐसा मतलब होता है कि किसी महिला ने कोई बच्चा पैदा नहीं किया, किसी महिला ने दो बच्चे पैदा कर दिए, या किसी महिला ने तीन बच्चे पैदा कर दिए, या फिर किसी महिला ने कोई बच्चा पैदा नहीं किया। तो इस तरीके से जाकर जो है वो एक एवरेज निकली गई है, ठीक है। ये कम ज्यादा की बात आ जाती है यहाँ पर, 0.29 क्लियर हुआ। तो ये बोला गया है कि 0.29 हो जाएगी। अब इससे क्या होगा, देखिए किसी भी देश की संख्या, मान लो किसी भी देश की संख्या जो है एक्स है, एक्स मान लेते हैं। अब आने वाले समय मान लो 50 साल बाद उस देश की संख्या जो वो एक्स ही रहे, तो ये कैसे होगा? ये तब यानी कि ये जो संख्या है, ये जो संख्या है वो इसके बना मतलब एक्स ही रहे, जो जितने लोग मरे उतने ही लोग जो है वो उनका जन्म हो गया। तो यहाँ पर बोला गया ये जो रिप्लेसमेंट दर है, मतलब कि मरने वालों को रिप्लेस कर दिया जो नए बच्चे हैं जो पैदा हो रहे हैं उन्होंने।
तो ये कितनी होनी चाहिए? तो इसमें बोला गया कि जो Total Fertility Rate है किसी भी देश की वह 2.1 होनी चाहिए। मतलब प्रति महिला जो है अपने प्रजनन काल के दौरान जो है वो 2.1 बच्चा पैदा कर दे, तो जिससे क्या होगा कि उस देश की संख्या जो पहले जो थी, मतलब मान लो एक्स थी, आने वाले समय भी, भी वो यानी 50 साल बाद 100 साल बाद वो एक्स ही रहेगी अगर TFR यानी Total Fertility Rate जो है वो 2.1 रहा। और फिर से वही बात आ जाती है, सर दो बच्चे तो समझ आते हैं कि एक महिला दो बच्चे पैदा कर दे, ये 0.1 का क्या मामला है? 0.1 का वही मामला है, मैं कह रहा हूँ कि किसी महिला ने कोई बच्चा पैदा नहीं किया, या किसी ने दो बच्चे पैदा कर दिए, या किसी ने तीन बच्चे पैदा कर दिए, या किसी ने एक कर दिया, तो ये एक तरीके से एवरेज निकाला जाता है। क्लियर हुआ? आई होप सो इन सब चीजों को आपको क्लियर हो गया होगा। तो ये बोला गया है कि एक प्रतिस्थापित, प्रतिस्थापित यानी रिप्लेसमेंट दर कितनी होनी चाहिए, 2.1, 2.1 होनी चाहिए, ये किसी भी देश की होती है, ठीक है। भारत में कामकाजी उम्र आबादी जो है वो तेजी से घट रही है। 2050 तक 5 में से एक भारतीय जो होगा, एक भारतीय क्या होगा, वरिष्ठ नागरिक होगा। आजादी के बाद जो है वो भारत की जो Total Fertility Rate है यानी TFR है वो लगातार गिरावट आई है। 1950 में 6.18 हुआ करती थी, 1980 में आते आते 4.60 हो गई, 2021 में आते आते 1.91 हो गई। तो जिससे समझ रहे हैं कि एक जो हमें कितनी रखनी थी, 2.1 रखनी थी, 2.1 रखनी थी, जिससे क्या हो गया भाई 2.1 तो रख नहीं पाए, जिससे धीरे धीरे क्या हो गया 1.91 होगी, और अब बोल रहे हैं 2050 में आते आते ये 1.29 हो जाएगी। तो काफी ज्यादा एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट होने वाली है जहां पर क्या होगा कि जो बुजुर्ग हैं उनकी संख्या बढ़ती जाएगी, युवा जो है वो वहां पर कम होते चले जाएंगे। अब बुजुर्ग जो नए तो थोड़ा आ जाएंगे, बात ये होती है कि युवा कम हो रहे हैं, युवा कम हो रहे हैं तो ऑब्वियसली बुजुर्गों की संख्या ज्यादा होगी एज कंपेयर टू युवाओं से। क्लियर हुआ? अब ऐसा क्यों हो रहा है, क्या कारण है, तो ये जो प्रजनन दर है वो नीचे क्यों गिरी है, इसके पीछे की रीजन क्या है उसको हम जान लेते हैं। एक इंस्टीट्यूट है Gokhale institute of politics and economics में centre for the study of social, ये यार यहाँ पर पढ़ देता हूँ, हिंदी में पढ़ा ही नहीं जाता, एक्सक्लूजन एंड इंक्लूसिव पॉलिसी, ये वही सामने हो गया, मतलब ये आप एक इंस्टीट्यूट समझ लेना। यहाँ पे जो प्रोफेसर है अंजलि रादकर, इन्होंने बोला, इन्होंने जो रीजन दिए, उन्होंने कहा कि भारत की आज़ादी के बाद जिस तरीके की चीजें अपनाई गई Population को कंट्रोल करने के लिए, तो कहीं ना कहीं एक कारण तो वो भी जिम्मेदार है। दूसरा कारण उन्होंने बोला कि जो एक तरीके से हमारे देश के अंदर फीमेल लिटरेसी बढ़ी जा, बढ़ती जा रही है, वुमेन वर्कफोर्स बढ़ता जा रहा है, यानी महिलाएं भी जो है वो काम करने के लिए आगे आ रही हैं, महिलाओं को पढ़ाया जा रहा है। तो पढ़ाए जाने के क्या कारण हो रहे हैं कि वो बच्चा पैदा करने के मतलब कुछ समय बाद आती हैं। अब क्या होता था कि पहले जो है कम उम्र में शादी हो जाती थी, कम उम्र में शादी हो जाती थी, तो वहां पर कम उम्र में शादी होने का मतलब है उनके बच्चे पैदा करने की ज़्यादा एक तरीके से कहेंगे कि उम्र हो जाती थी भाई। अब यहाँ पर मान लो 18 साल की बच्ची या 17 साल की बच्ची या 16 साल की बच्ची की शादी कर दी जाए तो वहाँ पर जो है एक तरीके समझिए वो कितने ज़्यादा बच्चे पैदा करेगी अगर उस एज में ही वहाँ पर प्रजनन काल दौरान स्टार्ट, उस प्रजनन काल के दौरान अगर 16 साल की बच्ची जो है उसकी शादी हो जाती है। अब मान लो अब एक बच्ची को पढ़ाया जा रहा है, पढ़ाते पढ़ते पढ़ते उसकी उम्र जा रही है, वो 24 साल की या 25 साल की एज में शादी कर रही है, तो जहां पर हम देखेंगे ना कि 16 साल की एज में शादी हो रही थी, अब 8 साल बाद शादी हो रही है, तो कहीं ना कहीं वो इंपैक्ट वहां पर पड़ रहा है। तो बोले जा रहा है कि महिलाओं की साक्षरता हो गई या महिला जो कार्यबल है उनकी भागीदारी में जो वृद्धि हो रही है, जिससे क्या हो रहा है कि महिलाओं को बाद की उम्र उम्र में कम बच्चे पैदा करने पड़ रहे हैं। बाद की उम्र मतलब कि मान लो अब काफी पहले 16 साल की एज में शादी हो रही थी या 17 साल की एज में शादी हो रही थी या 18 साल की एज में शादी हो रही थी, अब वो 24-25 पे जाके जा पहुंची, जिससे क्या हो रहा है कि बाद में बच्चे पैदा कम करने पड़ रहे हैं। शहरी क्षेत्रों में कई लोग तो क्या कर रहे हैं, वो बच्चा पैदा ना करने का विकल्प चुन रहे हैं। ये बात बोली गई है जो प्रोफेसर है, इनका नाम क्या था, अंजलि रादकर। अब इन्होंने एक और रीजन ये भी बताया कि एक आर्थिक आयाम भी है, मतलब यहाँ पर कहीं ना कहीं एक इकोनॉमिक डायमेंशन भी आता है। इकोनॉमिक डायमेंशन मतलब कि एक तरीके से जो पैसे को लेकर भी इन्होंने बात बोली है। प्रोफेसर राडकर ने कहा देखिए अब माता पिता जो है अपने बच्चों को पहले के तरह ज्यादा लाभ नहीं मिलता था, नहीं मिलता है। मतलब कि अब हमारे देश में आप देखिए ना, कई राज्यों के अंदर तो ऐसी स्कीम चलती है कि अगर किसी के दो बच्चे पैदा हो गए, जैसे राजस्थान के अंदर चलती है, अगर किसी के दो बच्चे हो गए तो वो दो बच्चों से अगर उसने तीसरा बच्चा कर लिया तो वो गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम नहीं दे सकता। तो कुछ ऐसी कंडीशन लगाई जा रही है। या फिर हमें जो जो कोई गवर्नमेंट जॉब के अंदर होता है तो वहां पर बोला जाता है कि दो बच्चों से ज़्यादा हो जाते हैं तो वहां पर उनको वो सुविधाएं नहीं मिल पाती हैं। तो ऐसी चीज़ें वहां पर कंडीशन लगा दी गई। तो इसके अतिरिक्त क्या होता है कि बच्चा पैदा न करके उन उनके फैसले पर असर पड़ता है। भाई अब बच्चा क्यों पैदा करें, क्योंकि हमें इससे कोई फायदा तो नहीं हो रहा है। तो ऐसी चीज़ें भी देखने को मिल रही हैं। अब उससे क्या हो रहा है कि उनके लालन पोषण पे भी काफ़ी ज़्यादा खर्च आ रहा है। तो एक इकोनॉमिक डायमेंशन भी देखा जा रहा है कि भाई एक और बच्चा पैदा हो गया तो यहाँ पर उसकी फीस हो गया, उसका लालन पोषण हो गया, तो ये भी सब चीज़ें हो रही हैं। और वहीं पर सरकार हमें कुछ एक्स्ट्रा दे थोड़ा ना रही है बच्चा पैदा करने के लिए, तो वो उस नज़रिए से भी देख रहे हैं उस चीज़ को। क्लियर। अब इसके क्या फर्क, क्या परिणाम होंगे, देखिए अभी फिलहाल तो नहीं होंगे, लेकिन लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेज होंगे। इससे क्या होगा, देखिए प्रजना प्रजनन क्षमता में गिरावट का परिणाम यही होगा कि जनसंख्या में बुजुर्गों की जो हिस्सेदारी है वो तेजी से बढ़ेगी। अब बुजुर्गों की हिस्सेदारी तेजी से बढ़ेगी, इससे क्या हो जाएगा सर, इससे ये हो जाएगा कि देखिए काम करने वालों की संख्या कम होगी, बुजुर्ग थोड़ा ना काम कर पाएगा जितनी तेजी से काम युवा कर पाता है। अब युवा काम, युवा वहां पर कम होंगे, कम काम होगा तो ऑब्वियसली देश की जो एक प्रगति है, जो एक स्पीड है आगे बढ़ने की, वो कहीं ना कहीं कम हो जाएगी। ये तो एक सिंपल कॉमन सेंस वाली बात होगी। फिर यहाँ पर जो Population फाउंडेशन ऑफ India की जो कार्यकारी निदेशक हैं यानी कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं वो है पूनम मुत्रेजा। उन्होंने बोला कि देखिए इससे क्या हो रहा है, उन्होंने मतलब आने वाले टाइम को भांपते हुए बोला कि लेबर फोर्स जो एक शॉर्टेज है वो हमारे सामने आ जाएगी, कहीं ना कहीं एक जेंडर प्रेफरेंस के कारण क्या इम्बैलेंस हो जाएगा, यानी लड़का को लड़के को प्रेफर करेंगे तो अगर संख्या अब मान लीजिए दो कपल है, मतलब कपल है, वो आप वो बोलते हैं कि भाई हम तो एक लड़का ही करके खुश हैं, उन्होंने लड़का कर लिया, आने वाले टाइम में कई होता है ना कि लड़के को प्रेफर करते हैं, तो लड़के को प्रेफर करते करते लोगों ने क्या किया, वहां पर एक जेंडर प्रेफरेंस आ गई, वहां पर जेंडर प्रेफरेंस आ गई तो क्या हो गया, इम्बैलेंस क्रिएट हो गया, इम्बैलेंस क्रिएट हो जाता है वहां पर। तो ये बात बोली गई। इन्होंने एक उदाहरण देते हुए बोला, यानी उदाहरण किसकी तरफ दिया, स्वीडन और डेनमार्क जैसे स्कैंडिनेवियन जो कंट्रीज हैं उनके द्वारा उनकी जो चुनौतियां हैं उनकी तरफ इशारा करते हुए उन्होंने कहा कि देखिए वो अब क्या कर रहे हैं, वहां पर इस तरीके की प्रॉब्लम चल रही है, तो प्रॉब्लम चल रही है तो वहां पर क्या हो रहा है, चाइल्ड केयर यानी वहां पर अफोर्डेबल चाइल्ड केयर प्रोवाइड करवाया जा रहा है, हेल्थ केयर में इन्वेस्ट किया जा रहा है और साथ ही साथ बहुत सारी चीज़ें की जा रही हैं ताकि इकोनॉमिक पॉलिसीज लेके लेके आई जा रही हैं, जिससे क्या होगा वहाँ की इकोनॉमी को ग्रोथ मिले, जॉब क्रिएशन हो, साइड साथ साथ क्या क्या है वहाँ पर सोशल सिक्योरिटी या फिर पेंशन रिफॉर्म लेके आए जा रहे हैं, ताकि जो वहाँ पर जो है जो प्रजनन दर में जो गिरावट आई है उन प्रभावों को कम किया जा सके। ऑब्वियसली देखिए कोई बच्चा, कोई कपल जो है वो बच्चा करने की स्थिति में नहीं है, क्यों? क्योंकि भैया उनके पास जॉब नहीं है, जॉब नहीं है तो वो पालन पोषण कहाँ से कर देंगे। तो वहाँ की सरकार क्या कर रही है, अरे आप टेंशन ना लीजिए, आपके लिए हम यहाँ पर नौकरियाँ लेकर आएंगे, यहाँ पर नई नई ऐसी इकोनॉमिक पॉलिसीज लेके आएंगे ताकि नई फैक्ट्री लगे, नई फैक्ट्री लगे, आपको वहाँ पर काम मिले और आप अपने परिवार को आगे बढ़ा सकें। तो ऐसी ऐसी स्कीम वहाँ पर लाई जा रही हैं। साथ ही साथ वहाँ पर क्या है, पुरुष भागीदारी की पहल कर, ताकि भैया लैंगिक समानता भी बनी रहे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेल मेल हो गए, यानी कि लड़के लड़के कर लिए, लड़कियों के ऊपर कोई ध्यान ही नहीं दे रहा। तो वहां पर क्या है कि पुरुष भागीदारी की पहल भी की जा रही है, भैया आप आइए, इन सब चीज़ों को समझिए, मतलब कि लड़का लड़की में भेदभाव ना करिए, ये सब चीज़ें बोली जा रही हैं। क्लियर हुआ? अब आते हैं कि विश्वव्यापी, ये तो हमारे देश की बात हो गई, हमने थोड़े बाहर के देशों की भी देख ली। अब पूरी वर्ल्ड वाइड दुनिया के बारे में बात करें तो क्या पूरी दुनिया के अंदर आने वाले टाइम में क्या यही ट्रेंड देखने को मिल रहा है कि जो Total Fertility Rate है वो कम होगी, जिसके कारण वहां पर जो जनसंख्या है वो कम होने वाली है। ऑब्वियसली यानी जनसंख्या कम यानी बुजुर्गों की संख्या ज़्यादा हो जाएगी, युवाओं की संख्या कम हो जाएगी। जो रिसर्चर हैं उनका अनुमान यही है कि 2050 तक 204 देश हैं, उन 204 देशों में से लगभग 155 देश यानी कि 76% जहां पर जो दर है यानी कि 2.1, जो एक होता है ना कि 2.1 एक आप लेके चलिए, Total Fertility Rate जो है वो 2.1 हो तो एक रिप्लेसमेंट जो है वो Population निकलती है कि रिप्लेसमेंट फैक्टर निकलता है कि ये रिप्लेस कर पाएंगे। अब यहां पर क्या बोला कि 2.1 जो रिप्लेसमेंट रेट है उससे वो नीचे रहेंगे, उससे नीचे रहेंगे। क्लियर हो गया भैया, 2050 तक कितने देश रहेंगे, 155 देश रहेंगे। अगर बात करें उसके 50 साल बाद यानी 2100, जो 2100 हमारे सामने वो हो जाएगी, ईयर स्टार्ट होगा, तो वहां पर जो है वो 155 देश से बढ़कर एक अट्ठानवे देश आ जाएंगे, ये बात बोली गई, यानी सत्तानवे परसेंट में। अब यहाँ पर क्या होगा कि Total Fertility Rate से ये भी कम हो जाएंगे। तो आने वाले टाइम में बोला गया है कि कहीं ना कहीं हमें जनसंख्या कम हो जाएगी, ये सब चीज़ें बोली गई हैं, ये रिसर्चर्स ने बोली है। तो ये होगी आपके सामने आज की एक लैंसेट की रिपोर्ट जिसके अंदर हमारे देश को लेकर काफ़ी सारी चीज़ें बोली गई हैं। उम्मीद है कि ये सब चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। समझ में आ गई तो मुझे कैसे समझाएंगे, ऑब्वियसली लाइक करके, कमेंट सेक्शन ओपन है, आपको कोई चीज़ समझ नहीं आए तो वहाँ पर कमेंट कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। वीडियो में आगे बढ़ने से वो वीडियो आगे बढ़ने से पहले क्या, वीडियो को एंड करने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक नहीं मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.